दोस्तों, भारत में दो नए ब्लू फ्लैग बीचेस ऐड हो चुके हैं। एक तमिलनाडु में kovalam है और दूसरा eden beach पुडुचेरी में है। तो इसके साथ भारत में total number of blue flag certified beaches दस हो चुके हैं। तो क्या होता है blue flag certification, वो जानेंगे। BEAMS क्या है जानेंगे। इसके सिवा भारत ने क्या क्या अचीव किया है, तो कुछ अचीवमेंट्स भी भारत सरकार ने पी आई बी में बताया है, तो उस पर भी आज चर्चा करेंगे। तो दोस्तों, मैं kinjal choudhary स्वागत करता हूं आप सभी का PathFinder पर। आप मुझसे मेरे टेलीग्राम चैनल पर जुड़ सकते हैं, जहां पर लेक्चर के बाद आपको पी डी एफ अपडेट्स मिल जाएंगे। साथ ही साथ नीचे दी गई मेरी अनअकैडमी प्रोफाइल है, जहां पर आप मुझसे जरूर जुड़ सकते हैं। इसके सिवा दोस्तों, नीचे कमेंट में अगर आप देखें तो एक डिस्क्रिप्शन बॉक्स आपको दिख रहा होगा, उसमें एक लिंक है, तो आपकी जो भी सब्सक्रिप्शन रिलेटेड क्वेरी है आप वहां पर पोस्ट कर सकते हैं। उसके बाद मैं जरूर आपके साथ जुड़ूंगा। तो दोस्तों, न्यूज में क्या है? न्यूज में है दो नए ब्लू फ्लैग बीचेस ऐड हो गए हैं भारत में। तो ये सितंबर इक्कीस दो हज़ार इक्कीस को हुआ है। एंड जो दो नए बीचेस हैं, एक है तमिलनाडु में kovalam. तमिलनाडु में आप अगर देखें तो यहाँ पर ये जो बीच है दोस्तों, this is Kovalam beach. तो मैं जूम करके आपको दिखा देता हूं। तो यहाँ पर आप देखें बिल्कुल टिप पे, this is Kovalam beach, और दूसरा है eden beach इन पुडुचेरी। तो ये दो नए बीचेस ऐड हुए हैं, तो आपको ये दोनों के बारे में जानना चाहिए अच्छे से। तो इसी में अगर हम देखें दोस्तों, तो blue flag certification के बारे में आइए जान लेते हैं। तो blue flag certification उन बीचेस को मिलता है जो कि कुछ तैंतीस स्ट्रिंजेंट क्राइटेरियाज को मीट करते हैं। अगर आम आदमी की भाषा में समझाऊं तो ये साफ सुथरे क्लीन बीचेस को मिलता है। एंड ये one of the most globally recognised voluntary eco label है, यानी ये किसी बीच को अगर मिल जाए तो माना जाता है वो बीच बहुत साफ सुथरा है, पानी की क्वालिटी अच्छी है, टूरिस्ट के लिए प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर मेंटेन किया जा रहा है, तो उनके लिए भी आसानी है। वैसे ही आप देखें तो काफी प्रोविजंस रखे गए हैं, डिसेबल्ड फ्रेंडली है, तो ये सारे इसमें कुछ कैरेक्टरिस्टिक होंगे, चेंजिंग रूम्स होंगे, बाथरूम्स होंगे, तो ये सारी चीजें फैसिलिटी प्रोवाइड की जा रही होंगी। तो आपको यहां पर बताना चाहूंगा, blue flag certification सिर्फ बीचेस को ही नहीं मिलता, ये मरीनाज को भी मिलता है और साथ साथ सस्टेनेबल बोटिंग टूरिज्म ऑपरेटर्स को भी मिलता है। तो मरीना क्या होता है? सी बीचेस तो आप सब जानते ही हैं क्या होता होगा। तो मरीना दोस्तों वो इलाका है जहां पर आप देखें तो समुद्र में वो जगह जहां पर शिप्स आके डॉक करते हैं। तो इस प्रकार का जो डॉक यहां पर आप देख रहे हैं, ये क्या हुआ दोस्तों, ये एक प्रकार का मरीना है। तो इस प्रकार के मरीना को भी blue flag certification मिलता है। इसके सिवा बोटिंग टूरिज्म ऑपरेटर्स उनको भी मिलेगा अगर वो अपने टूरिस्ट को प्रॉपर फैसिलिटी प्रोवाइड कर रहे हैं, अपने जो बोट्स हैं उनके उसका जो वेस्ट है वो क्लीन होके समुद्र में जा रहा है, तो एफ्लुएंट्स डिस्चार्ज नहीं हो रहा है, ट्रीटमेंट होके गिर रहा हो, तो इस प्रकार का। और जो टूरिस्ट आ रहे हैं उनको सिखाया भी जा रहा है कि कोरल्स कितने इंपॉर्टेंट है या कुछ भी हो सकता है, कोई भी जीव है तो वो जीव कितना इंपॉर्टेंट है, उसकी संरक्षण करनी कितनी जरूरी है। तो अगर टूरिस्ट में भी इस प्रकार की काम हो रही है तो उस प्रकार के ऑपरेटर्स को भी ब्लू फ्लैग certification मिलता है। तो दोस्तों तैंतीस क्राइटेरिया होते हैं ब्लू फ्लैग certification पाने के लिए, जिसमें से कुछ वॉलंटरी क्राइटेरिया है, कुछ कंपलसरी क्राइटेरिया है। तो कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं कि कुछ क्राइटेरियाज के बारे में। तैंतीस की तैंतीस पर तो चर्चा नहीं कर सकते, पर जो इंपॉर्टेंट क्राइटेरियाज हैं आप अगर देखें तो जो समुद्र है, जो बीच है, उसका पानी का क्वालिटी कैसा है, तो वो पानी क्लीन है या नहीं, तो वाटर क्वालिटी मेंटेन हो रही है या नहीं हो रही है, क्या ये बीच डिसेबल्ड फ्रेंडली है, दिव्यांग वो क्या इसको एक्सेस कर सकते हैं, वेस्ट डिस्पोजल कैसा हो रहा है, सी बीच में जो समुद्र है क्या उसमें सीवेज तो नहीं गिर रहा, फर्स्ट एड इक्विपमेंट है या नहीं, लाइफ गार्ड्स वहां पर मौजूद हैं या नहीं। तो अगर ये सारी फैसिलिटी मीट हो उस बीच में तो उनको ब्लू फ्लैग certification मिल जाता है। तो ब्लू फ्लैग certification programme अगर हम देखें तो ये एक एन जी ओ जिसका नाम है फाउंडेशन फॉर एनवायरमेंटल एजुकेशन, बस जानिए FEE नाम की एक एन जी ओ है जो कि ये सर्टिफिकेशन देती है। तो F E E nineteen eighty five में फ्रांस से स्टार्ट हुई थी एंड अभी FEE डेनमार्क में कोपेनहेगन में स्थित है। इनिशियली ये ब्लू फ्लैग certification सिर्फ यूरोपियन बीचेस को देते थे, बाद में धीरे धीरे ये दुनिया के अलग अलग इलाकों में भी ब्लू फ्लैग certification देना शुरू कर दिए। तो दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है, आप भारत में क्या कौन कौन से ब्लू फ्लैग बीचेस हैं ये आपको जानना चाहिए। तो नंबर वन आप देखें तो शिवराज शिवराजपुर बीच द्वारका में है, घोघला बीच दीव में है। फिर अगर आप देखें तो पाडुबिद्री एंड कसरकौड़ बीच है, तो ये दोस्तों अगर आप देखें तो कर्नाटका में है। कापड़ बीच केरला में है, नया आया kovalam beach तमिलनाडु में और eden beach पुडुचेरी में। इसके सिवा आंध्र प्रदेश में ऋषिकोंडा बीच है और ओडिशा में पुरी के पास है गोल्डन बीच। इसके सिवा अंडमान निकोबार में देखें तो राधानगर बीच है। तो जैसा मैंने बताया ब्लू फ्लैग certification यूरोप से स्टार्ट हुआ था, तो आज भी आप देखें तो जो सबसे ज्यादा ब्लू फ्लैग सर्टिफाइड बीचेस हैं वो वहीं के कंट्रीज में दिखेंगे, यूरोपियन कंट्रीज में ही दिखेंगे। तो नंबर वन पे आता है भारत में कितना है, टेन। अब देखिए नंबर वन अगर आप देखें तो स्पेन, उसके पास सात सौ तेरह seven one three blue flag certified beaches हैं। ग्रीस में five forty five blue flag certification दिए गए हैं। टर्की में five hundred nineteen blue flag certification दिए गए हैं। तो लेकिन अच्छी बात है भारत में अभी शुरू हो चुका है, तो अब शुरुआत हो गई तो आने वाले दिनों में हम भी काफी ज्यादा blue flag certified beaches Bharat में देखेंगे। तो दोस्तों यहां पे बताना चाहूंगा ब्लू फ्लैग certification पाने के लिए एक BEAMS प्रोग्राम का आयोजन किया गया। तो BEAMS है beach environment and aesthetics management services. ये दोस्तों एक फ्लैगशिप प्रोग्राम है integrated coastal zone management project के अंदर।
तो अगर हम देखें तो इंटीग्रेटेड कोस्टल मैनेजमेंट ये देखें तो इसको लॉन्च किया था sicom ने, Society of Integrated Coastal Management. तो BEAMS को किसने लॉन्च किया है दोस्तों? sicom ने। sicom किसके अंदर काम करती है? M O E F C C, Ministry of Environment Forest Climate Change. तो BEAMS प्रोग्राम का ऑब्जेक्टिव है नंबर वन, पोल्यूशन अबेट करना कोस्टल वाटर्स में। तो जो भारत में कोस्ट है उनमें पोल्यूशन कम हो, सस्टेनेबल डेवलपमेंट हो सी बीचेस का, इसके सिवा कोस्टल इकोसिस्टम को कंजर्व किया जाए, क्लीनलीनेस के हाई स्टैंडर्ड्स मेंटेन किए जाएं और बीच गोअर्स के लिए हाइजीन एंड सेफ्टी इंश्योर करवाया जाए। तो ये सब BEAMS के तहत किया जा रहा है। तो पी आई बी में अगर आप देखें तो सरकार ने कुछ अपने अचीवमेंट्स बताए हैं। जब से ये प्रोग्राम स्टार्ट हुआ है तब से अब तक हम देखें तो कुछ तीन सालों में अचीवमेंट्स हैं। तो सबसे पहले तो सैंड ड्यून रिस्टोरेशन किया गया है, करीबन पचानवे हज़ार स्क्वायर मीटर में नेटिव प्लांटेशन वहां पर लगाया गया है। इसके सिवा मरीन लिटर, मरीन प्लास्टिक काफी मात्रा से, काफी अमाउंट से कम किया गया है। मरीन लिटर अगर हम देखें तो सात सौ पचास tons of marine litter dispose किया गया है। इसके सिवा जो क्लीनलीनेस लेवल थी बीचेस में वो सी से ए प्लस प्लस पर पहुंचा दी गई है, तो पुअर से आउटस्टैंडिंग किया गया है। साइंटिफिक मेजर्स का इसमें इस्तेमाल किया गया है। इसके सिवा वाटर को रिसाइकल किया गया है और सालाना ग्यारह सौ million litres of water, municipal water save किया जाता है। इसके सिवा जो बेदिंग वाटर है, नहाने के लिए जो पानी है समुद्र की, सी बीचेस के किनारे में रेगुलर टेस्टिंग होती है, उसमें कोई केमिकल, बायोलॉजिकल, फिजिकल कंटामिनेशन तो नहीं है और इसके द्वारा हेल्थ रिस्क मॉनिटर भी किया जाता है। इसके सिवा सवा लाख सवा लाख बीच गोअर्स जो जा रहे हैं उनको एजुकेट किया जाता है कि वो बीच में रिस्पॉन्सिबल बिहेवियर मेंटेन करें और क्यों इंपॉर्टेंस है, क्यों इकोसिस्टम वहां की बहुत फ्रेजाइल है, उसे कंजर्व करना कितना जरूरी है, इसमें भी इनको ज्ञान दिया जाता है। इसके सिवा जो टूरिस्ट हैं उनमें पचासी परसेंट से बीच में जो टूरिस्ट है उनकी इंक्रीज हुई है और इस वजह से इकोनॉमिक डेवलपमेंट भी वहां के लोगों को हो रहा है। इसके सिवा जो फिशरमैन फैमिली है तो पाँच सौ फिशर फिशरमैन फैमिली के लिए ऑल्टरनेट लाइवलीहुड अपॉर्चुनिटीज बनाए गए हैं। इसके सिवा मिनिस्ट्री कह रही है कि आने वाले पांच साल में वो हंड्रेड मोर बीचेस को इसी तर्ज पर डेवलप करेगी। तो दोस्तों काफी अच्छी बातें आपको यहां पर देखने मिल रही हैं एंड उम्मीद करते हैं ये सक्सेसफुल हो तो काफी अच्छा इको टूरिज्म मॉडल इससे जनरेट होता हुआ दिखेगा एंड बीच गोअर्स को भी बहुत अच्छा लगेगा। तो इससे फॉरेन टूरिज्म भी हमें एंड इंटरनेशनल रेमिटेंसेस भी हमें इंक्रीज होती हुई दिखेगी। तो दोस्तों आज की क्लास पसंद आई हो तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ इस चैनल को सब्सक्राइब करें एंड ये वीडियो को शेयर करना ना भूलें। इसके सिवा जब भी अनअकैडमी आए use the code K C one zero, क्योंकि जब आप ये कोड यूज करेंगे तो आपको डायरेक्ट हैंड होल्डिंग मिलेगी, मेरी मेंटरशिप मिलेगी, बेस्ट नोट्स मिलेंगे और जो गाइडेंस है वो सारे subjects of G S S A geography optional में आपको मिलेगी। इसके सिवा दोस्तों मेगा कॉम्बैट है तो उसका हिस्सा जरूर बने।
एंड संडे होता रहता है, तो इसका हिस्सा जरूर बने सुबह ग्यारह बजे। दोस्तों आपको कीमत बता देता हूं, प्लस सब्सक्रिप्शन और आइकनिक सब्सक्रिप्शन दो प्रकार की सब्सक्रिप्शन है। तो प्लस सब्सक्रिप्शन की दो साल की कीमत है चौसठ हजार आठ सौ रुपए, दो साल की आइकनिक की कीमत है एक लाख चार हजार एक सौ पचहत्तर रुपए। ये सारी कीमतें तब हैं जब आप code K C one zero apply कर रहे हैं, जिसमें आपको टेन परसेंट ऑफ ही नहीं मिल रहा, सिर्फ आपको मेरी मेंटरशिप भी मिल रही है, तो मेरी हैंड होल्डिंग मिलेगी। तो ये कोड अप्लाई करके आप मुझसे सीधा संपर्क कर सकते हैं। इसके सिवा दोस्तों आपको कहना चाहूंगा, आइकनिक सब्सक्रिप्शन में कुछ एडेड एडवांटेजेस होते हैं। आपको one on one guidance session मिलता है पर्सनल कोच के साथ, regular mains question answer practice होती है, स्टडी ट्रैकर होता है, हर पंद्रह दिन में, करीबन हर पंद्रह दिन में आपके मेंटर्स आपसे कनेक्ट करेंगे और जो भी इंपॉर्टेंट बातें हैं, कैसा आपका परफॉर्मेंस हुआ तो उसको रिव्यू करेंगे। स्टडी बूस्टर सेशंस मिलते हैं और प्लस वाले सारे बेनिफिट्स तो हैं ही, live test, quizzes, structured courses, interactive live classes और इंडिया के बेस्ट एजुकेटर्स के द्वारा बनाया गया सारा कोर्सेज। दोस्तों ऑप्शनल सब्सक्रिप्शन भी है, इसकी एक साल की कीमत है चौबीस हजार सात सौ पचास रुपए on using the code K C one zero. बाईस सितंबर से नए बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं, तो इनका हिस्सा जरूर बने। एक साल के बैचेस हैं, दो साल के बैचेस दोनों आपको यहाँ पर देखने मिलेंगे। बाइलिंगुअल भी है, हिंदी भी है, तो बेस्ट यूटिलिटी है, अभी अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन ले लें। तो thank you so much for joining, have a great day and let's crack it.